नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। कर्मचारियों के लिए Good News, जल्द बढ़ेंगे दो और भत्ते। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है, जल्द ही दो और भत्ते का लाभ मिलने वाला है। इसमें महँगाई भत्ता और हाउस रेंट अलाउंस शामिल है। मई के एआईसीपीआई इंडेक्स में एक दशमलव तीन फीसदी की बढ़ोतरी हुई, जिसके बाद महँगाई भत्ते में पांच परसेंट की वृद्धि तय मानी जा रही है। वहीं हाउस रेंट अलाउंस में भी तीन परसेंट की बढ़ोतरी होने की संभावना है। अगर ऐसा हुआ तो सैलरी में चालीस हजार तक की सैलरी बढ़ेगी। वर्तमान में केंद्रीय कर्मचारियों को चौंतीस परसेंट डीए का लाभ मिल रहा है। चूंकि साल में दो बार केंद्रीय कर्मचारियों का डीए बढ़ता है। केंद्रीय अधिकारियों व कर्मियों की अब नहीं लगेगी चुनाव duty. हाईकोर्ट ने अपने महत्वपूर्ण आदेश में कहा कि वैधानिक रूप से केंद्रीय अधिकारी व कर्मचारी चुनाव duty के लिए बाध्य नहीं हैं, लिहाजा आगे की तारीखों में इनकी चुनाव duty न लगाई जाए। न्यायमूर्ति विवेक अग्रवाल की एकल पीठ ने कहा कि चुनाव आयोग केंद्रीय कर्मियों व अधिकारियों के स्थान पर राज्य सरकार के कर्मियों व अफसरों की चुनाव duty लगाने के लिए स्वतंत्र है। राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से एक आवेदन हाईकोर्ट में पेश किया गया। इसमें कहा गया कि हाईकोर्ट के अन्य बेंचेस ने 24 व 27 जून को पारित आदेशों के तहत केंद्रीय कर्मियों को चुनाव duty में तैनात करने पर रोक लगाई है, इसे हटाया जाए। अब LLB में 9000 और बीए LLB में 25,000 कम लगेगी फीस। व्यावसायिक पाठ्यक्रमों का संचालन करने वाले कॉलेज अपने खर्चों को बढ़ा चढ़ाकर दिखाते हुए अधिक फीस वसूल रहे थे। इतना ही नहीं, इसके बाद उन्होंने इस सत्र से फीस दो से तीन गुना करने का प्रस्ताव भी भेजा था, लेकिन कॉलेज की बैलेंस शीट से उनकी पोल खुल गई। इसके बाद फीस विनियामक समिति ने प्रस्तावों से आधी से एक तिहाई फीस ही मंजूर की। ये पहले वसूली जा रही फीस से भी कम है। छात्रों के लिए अच्छी खबर, इन स्कॉलरशिप योजनाओं के जरिए पूरा होगा उच्च शिक्षा का सपना। छात्रों के लिए बड़ी अपडेट सामने आई है। दरअसल विदेश जाकर पढ़ाई करने का सपना देखने वाले छात्रों के लिए सरकार द्वारा कई तरह की योजनाएँ और स्कॉलरशिप स्कीम लागू की गई। इसके अलावा निजी स्कॉलरशिप के जरिए छात्र विदेशों में उच्च शिक्षा ग्रहण करने के अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। टाटा कैपिटल पंख छात्रवृत्ति कार्यक्रम समाज के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के छात्रों की उच्च शिक्षा का समर्थन करने के लिए टाटा कैपिटल लिमिटेड की एक पहल है। MPPSC के Dental-Engineer Service एग्जाम आज प्रदेश में बने 106 सेंटर। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के उम्मीदवारों के लिए बड़ी खबर है। आज 3 जुलाई को राज्य अभियांत्रिकी सेवा परीक्षा 2021 और दंत शल्य चिकित्सक परीक्षा 2022 आयोजित की जा रही है। ये परीक्षा 12 बजे से शुरू होकर 3 बजे तक चलेगी। इसके लिए इंदौर, भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर स्थित परीक्षा केंद्रों पर वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की ओएमआर आधारित परीक्षा ऑफलाइन पद्धति से आयोजित की जाएगी।
स्टेशन की तरह माल गोदाम में व्यापारियों को रेलवे दे रहा है सुविधा। रेलवे ने यात्रियों के लिए रेलवे स्टेशन में बैठने से लेकर खाने पीने और आराम करने की सुविधा दी। इन सुविधा को 12 से 24 घंटे दिया तो ट्रेन ने यात्रियों की संख्या में इजाफा हुआ। इसके बेहतर परिणाम सामने आने के बाद रेलवे ने इसका प्रयोग अपने माल गोदामों में किया। यहाँ पर 12 और 16 घंटे दी जाने वाली सुविधाओं को 24 घंटे कर दिया गया। इसका फायदा व्यापारी से लेकर माल लोड अनलोड का काम करने वालों को हो रहा है। पमरे ने जबलपुर समेत भोपाल और कोटा मंडल के तीस माल गोदाम में ये प्रयोग किया। लाखों किसानों के लिए महत्वपूर्ण सूचना, नियम में बदलाव। पीएम किसान सम्मान निधि से जुड़े लाभार्थियों के लिए बड़ी अपडेट सामने आई है। दरअसल केंद्र सरकार के द्वारा किसानों के खाते की जांच की जाएगी, साथ ही उनके जमीन दस्तावेज भी सत्यापित किए जाएंगे। किसान पीएम किसान बारहवीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि अब तक जिन किसानों का ग्यारहवीं किस्त के पैसे नहीं मिले, उनके पास रकम को पाने का एक और मौका है। पैसे अटकने का बड़ा कारण ई केवाईसी नहीं करवाना होता है। नवीं से बारहवीं के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण सूचना, नियम में बदलाव। एमपी बोर्ड छात्रों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल नवीं से बारहवीं तक के परीक्षा रिजल्ट एडमिट कार्ड में त्रुटि को कम करने के लिए अब माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा नई तैयारी की जा रही है। उसके लिए नियम में कुछ बदलाव किए जा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक अब अंतिम तिथि के सात दिन पहले डमी प्रवेश पत्र और नामांकन पत्र जारी किए जाएंगे, ताकि छात्रों के लिए होने वाली मार्कशीट और एडमिट कार्ड में त्रुटि की समस्या को तुरंत हल किया जा सके। आज रेलवे ने की 240 ट्रेन रद्द, 23 ट्रेन डाइवर्ट। भारतीय रेलवे से आज यात्रा करने वालों के लिए एक जरूरी खबर है। अगर आप आज ट्रेन से ट्रैवल करने वाले हैं तो भारतीय रेलवे के द्वारा रद्द, रीशेड्यूल या डाइवर्ट ट्रेन को जरूर चेक कर लें, क्योंकि भारतीय रेलवे ने कई ट्रेन को कैंसिल कर दिया है। आज यानी 3 जुलाई 2022 को रेलवे ने कुल 240 ट्रेन को रद्द कर दिया। वहीं कुल 15 ट्रेन को रीशेड्यूल किया गया है और कुल 23 ट्रेन को डाइवर्ट किया गया है। यात्री निकलने से पहले अपनी ट्रेन जरूर चेक कर लें। बंगाल की खाड़ी में बना मानसूनी सिस्टम, एमपी छत्तीसगढ़ के इन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जताया कि आज से मध्य प्रदेश में बारिश की गतिविधियों में तेजी देखने को मिलेगी। मौसम विभाग ने आज कटनी, छिंदवाड़ा, सिवनी, सागर, छतरपुर जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई। वहीं रीवा, शहडोल संभाग के जिलों में मध्यम से भारी बारिश की संभावना जताई है। फिलहाल पूर्वी राजस्थान के ऊपर मध्य क्षोभ मंडल में चक्रवातीय परिसंचरण सक्रिय है, जिससे होकर पश्चिम मध्य अरब सागर तक ट्रफ लाइन गुजर रही है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।